हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Study Rule में। फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे आपके रिजल्ट की तिथियों के बारे में। ठीक है, यहाँ पे देखिए दिया हुआ है आपका जो ये न्यूज़ अपडेट है 9 मार्च 2023 का अपडेट हुआ है। ठीक है, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि UP board result 2023, UP board 10वीं और 12वीं के रिजल्ट तिथियाँ हुई घोषित, यूपी बोर्ड छात्रों के लिए बड़ी खुशखबरी। ठीक है, तो यहाँ पे देखते हैं कि जानकारी क्या है। ठीक है, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है आपका कि UP board result latest news. ठीक है, यूपी बोर्ड में चल रही परीक्षाएं अब समाप्त हो चुकी हैं। इस वर्ष यूपी बोर्ड में 50 लाख से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन कराया था। ठीक है, तो 50 लाख से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने क्या किया था, रजिस्ट्रेशन कराए थे। ठीक है, तो और क्या है कि यूपी बोर्ड में सख्ती चलने पर इस वर्ष 4 लाख से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने इस परीक्षा को छोड़ दिया है। ठीक है, बहुत से मतलब 4 लाख से अभ्यर्थी जो हैं आपके क्या है एग्जाम छोड़ दिए हैं, क्योंकि भाई अब क्या है नकल का जो है कि चांस बहुत ख़त्म हो चुका है अब पहले की तरह। ठीक है, तो इसलिए क्या हुआ है कि 4 लाख से ज़्यादा जो अभ्यर्थी हैं वो छोड़ दिए हैं। ठीक है, आगे का न्यूज़ पढ़ते हैं। देखिए आगे का न्यूज़ क्या कहता है। देखिए यहाँ पे है क्या कह रहा है कि UP board exam 2023। देखिए यूपी बोर्ड 10वीं और 12वीं के छात्रों के लिए बड़ी खुशखबरी सामने आई है। इस वर्ष यूपी बोर्ड में 10वीं और 12वीं के बच्चों की कापियां के मूल्यांकन को लेकर तिथियां घोषित कर दी गई है। ठीक है, इस वर्ष यूपी बोर्ड के बच्चों की कापियों का मूल्यांकन, ठीक है, 10 मार्च के बाद शुरू कर दिया जाएगा। ठीक है, जो आपका मूल्यांकन है, कापियों का मूल्यांकन, वो 10 मार्च तो आपको बीत ही गया है। अब वहाँ से समझिए कि 10 मार्च से आपका कापी का मूल्यांकन क्या कर दिया गया है, चालू कर दिया गया है। ठीक है, फिर कह रहा है कि इसके साथ ही कापियों के मूल्यांकन मार्च महीने में पूरे कर दिए जाएंगे। ठीक है, मूल्यांकन जो है आपका, जो कापियों का मूल्यांकन है, वो ये कह रहा है कि मार्च महीने में, मतलब मार्च महीने के पूरे में आपका मूल्यांकन क्या है, पूरे होने के चांसेस है। ठीक है, फिर कह रहा है कापियों के मूल्यांकन पूरे होने के पश्चात उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ऑफिशियल वेबसाइट पर 10वीं और 12वीं के परिणाम को घोषित कर दिया जाएगा। ठीक है, देखिए आपका जो कॉपी का मूल्यांकन है वो मार्च महीने में क्या कर दिया जाएगा, लगभग पूरा कर दिया जाएगा मार्च महीने में। ठीक है, मार्च महीने में। और रिजल्ट भी क्या है कि देखिए जब आपका कॉपी का मूल्यांकन जल्दी होगा तो आपके रिजल्ट भी क्या होंगे, जल्दी होंगे। और रिजल्ट जल्दी आने का और भी एक रीज़न है, क्योंकि इस वर्ष क्या है किसी भी कॉपी कोई भी एग्ज़ाम का मतलब पेपर कोई लीक नहीं हुआ है, चाहे कोई रद्द नहीं हुआ है। ठीक है, ये भी एक आपका प्लस पॉइंट है। ठीक है, आगे का न्यूज़ पढ़ते हैं, देखिए क्या कहता है।
देखिए आगे का न्यूज़ है आपका, क्या कह रहा है कि UP board result date 2023। देखिए कह रहा है कि इस वर्ष 10वीं और 12वीं के परिणाम पिछले वर्ष की तुलना में जल्दी घोषित किए जा सकते हैं। देखिए यहाँ भी कह रहा है कि क्या है आपके रिजल्ट जो है ये जल्दी आ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इस वर्ष 10वीं और 12वीं की परीक्षाएं संपन्न होने के बाद कोई भी परीक्षा दोबारा आयोजित नहीं की जा रही है, ठीक है। देखिए कोई भी एग्जाम आपका दोबारा हुआ है नहीं हुआ है, क्योंकि कोई भी पेपर लीक नहीं हुआ है, क्या कोई पेपर रद्द हुआ है, ठीक है, किसी भी कहीं पे नकल करते हुए कोई पकड़ा गया है स्कूल, कोई ऐसा कुछ हुआ है, कुछ भी नहीं हुआ है, ठीक है, पिछले साल की तरह। ये फिर कह रहा है कि पिछले 30 वर्षों में पहली बार ऐसा देखने को मिला है कि 10वीं और 12वीं की परीक्षाएं पूरी तरीके से शांतिपूर्ण संपन्न हुई है, ठीक है। तो इसमें आप ही लोगों का हाथ है, सभी आप ही लोगों के विद्यार्थियों जो भी हैं अच्छे अच्छे विद्यार्थी थे, इसी वजह से देखिए शांतिपूर्ण तरीके से इस वर्ष पूरे अच्छे से आपके परीक्षा क्या हुआ शांतिपूर्ण संपन्न हो गया है, ठीक है। फिर आगे देखिए क्या कह रहा है, आगे कह रहा है आपका संपन्न हुई है। देखिए किसी भी पेपर में किसी भी प्रकार की धांधली सामने देखने को नहीं मिली है, इसीलिए इस वर्ष 10वीं और 12वीं के परिणाम को बोर्ड देखिए अप्रैल महीने में घोषित कर सकता है। देखिए चांसेस आपके क्या है कि अप्रैल महीने में आने का रिजल्ट एकदम श्योर है, ठीक है। अप्रैल महीने में कोशिश करेंगे लोग कि आ जाएगा, या हो सकता है आपका कि मई के फर्स्ट वीक में आपका क्या हो जाएगा, आ जाएगा, ठीक है। मई के फर्स्ट वीक में आपका रिजल्ट क्या हो जाएगा, पक्का है कि आ जाएगा, ठीक है, ठीक है। तो ये आपका है अप्रैल महीने में घोषित कर सकता है। और देखिए नीचे न्यूज क्या कह रहा है, देखिए क्या कह रहा है यहाँ पे कि यूपी बोर्ड, हाँ, उत्तर प्रदेश के छात्र 10वीं और 12वीं के परिणाम देखने के लिए उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट, जो आपकी देखिए उत्तर प्रदेश की जो ऑफिशियल वेबसाइट है क्या, UPMSP, ठीक है, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद .government.in की ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर अपने परिणाम को देख पाएंगे, ठीक है। तो ये आपका जो UPMSP का जो साइट है, इस यहाँ पे आप लोग रिजल्ट को देख सकते हैं, ठीक है। तो आपको पता चल गया। तो ये आपको जो नोटिफिकेशन या जानकारी आप लोगों को कैसी लगी लाइक कर दीजिएगा, और आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।